देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव में ये कह रहे हैं, ये दो पॉइंट्स हैं यहाँ पर ए और बी, ठीक है, वन माइनस फाइव और बी है -4 5, ठीक है। इनको x-axis ने डिवाइड करा। x-axis का मतलब क्या है कि x का मुझे नहीं पता पर y का कंफर्म है कि वो जीरो कोऑर्डिनेट है, ठीक है। तो मैंने इसे x कॉमा ज़ीरो लिख लिया। तो तुमको ये बताना है कि ये किस रेशियो में डिवाइड हो रहे हैं और इसका p के कोऑर्डिनेट्स बताना है। तो दो सवाल है तुम्हारे पास यहाँ पर, ठीक। चलो पहले तो हम देखते हैं, हम सपोज कर लेते हैं कि let the ratio be k is to one, ठीक है। हमने ये रेशियो सपोज कर लिया। अब भाई मुझे सेक्शन फॉर्मूला से क्या पता है, x कॉमा वाई कितना होता है बच्चों, बताओ ज़रा सा फिर से फॉर्मूला बोलो, m one plus m two divided by m one plus m two, फिर इधर भी लिख लो m one plus m two divided by m one plus m two. क्या करोगे, एम वन के साथ एक्स टू, एम टू के साथ एक्स वन, एम वन के साथ वाई टू, एम टू के साथ वाई वन, ठीक। अब बच्चों ये बताओ इसमें ये क्या हो जाएगा, इसको एक्स वन ले लो, इसको वाई वन ले लो, इसको एक्स टू ले लो, इसको वाई टू ले लो, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, this is K is to one के रेशियो में है, एम वन क्या है यहाँ पे तुम्हारा के है, तो लिख दो k, x two is minus four, ठीक, plus m two is one, x one क्या है one, divided by m one plus m two मतलब के प्लस वन। यहाँ पर क्या है बच्चों, यहाँ पर है m one is k, k into y two, y two is five plus m two is one, one into minus five divided by k plus one, ठीक है। ये किसके इक्वल है, ये एक्स डॉट कॉमा ज़ीरो के इक्वल है, है कि नहीं। एक्स कोऑर्डिनेट हमें पता नहीं पर वाई पता है क्योंकि ये x-axis पे कि वाई ज़ीरो ही होना है। तो मैं क्या कर सकती हूँ, वाई कोऑर्डिनेट को इक्वेट कर लेती हूँ। तो मैं लिख सकती हूँ ज़ीरो इज इक्वल टू, मैंने वाई कोऑर्डिनेट को इक्वेट कर लिया five k minus five upon five plus one, इसका मतलब ये क्रॉस मल्टीप्लाई होगा यहाँ से, है ना, तो ये हो जाएगा, ये ज़ीरो बन जाएगा, तो five k minus five is equal to zero. तो मैंने क्या करा बच्चों, ये फाइव के इधर ले आओ, ये हो जाएगा फाइव, तो five is equal to one upon one लिख सकते हैं इसको। तो के को मैं अपॉन वन लिख दूँ तो के इज टू वन का रेशियो क्या हो जाएगा, वन इज टू वन का। तो मेरे पास बच्चों ये तो आ गया कि भाई के वाला रेशियो तो मेरे पास आ गया, किस रेशियो में इसने डिवाइड करा है, मतलब ये इक्वली डिवाइड करा है इसने, वन इज टू वन का रेशियो, ठीक। अब तुमको बच्चों पी के कोऑर्डिनेट्स भी चाहिए, तो मैं कह सकती हूँ पी के कोऑर्डिनेट्स क्या थे, एक्स कॉमा ज़ीरो। तो मैं क्या करती हूँ, एक्स कोऑर्डिनेट को इक्वेट करती हूँ, एक्स की जगह ये वाला रखती हूँ, ठीक है। मैं कह सकती हूँ एक्स इज इक्वल टू, ये रख के देखो तो ये हो जाएगा माइनस फोर के ठीक, ये हो जाएगा plus one divided by k plus one. ठीक, के की वैल्यू तो भाई तुम्हारे पास आ गई है वन, है कि नहीं, के की वैल्यू वन है, तो मैं रख दूंगी minus four into one plus one upon one plus one, ये हो जाएगा minus four plus one divided by two minus three by two. ठीक है, तो P के कोऑर्डिनेट्स क्या आ जाएंगे बच्चों, x की जगह रख दो minus three comma two, y की जगह रख दो ज़ीरो। ठीक है, तो तुम्हारे पास देखो P कोऑर्डिनेट भी आ गया और तुम्हारे पास रेशियो भी आ गया। ठीक है, क्लियर। अब आ जाओ तुम क्वेश्चन नंबर सिक्स पर।